Hello friend, welcome to Desi food. तो आज हम अपने इस वीडियो में स्पाइसी मसालेदार dhaba style anda curry बनाने जा रहे हैं। उसके लिए हम सबसे पहले कुछ boiled egg लेंगे, जो कि मैंने इसको पहले से बॉईल कर लिया है। अब इन अंडों में हम फोर्क से या किसी नाइफ से अच्छे से छेद कर लेंगे। उससे होगा क्या कि मसाला अच्छे से अंडे अंडा तक अंदर चला जाएगा और हमारी anda curry बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनेगी। उसको हम इस तरीके से ऐसे छेद कर लेंगे। छेद करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल लेंगे और इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने से होगा क्या कि अंडों का कलर बहुत अच्छे से उभर कर आएगा। हम मसालों के लिए प्याज और टमाटर को लेंगे। प्याज को छोटा छोटा फाइन चॉप कर लेंगे और टमाटर की प्यूरी बना लेंगे। ये देखिए, प्याज को हमने छोटा छोटा कट कर लिया और टमाटर की प्यूरी बना ली। अब अंडे के साथ साथ हमें कुछ खड़े मसालों में जैसे कि लौंग, थोड़ी सी इलायची, थोड़ी सी काली मिर्च, दालचीनी, थोड़ी सी हरी मिर्च और थोड़े से तेज़ पत्ते लेंगे। तेज़ पत्ते और दालचीनी को आप अवॉइड भी कर सकते हो। अब थोड़े सूखे मसाले चाहिए, जैसे कि थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ढेर सारा धनिया पाउडर और साथ में हम लेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट, वो है बेसन। बेसन से होगा क्या, बेसन से हमारी ग्रेवी बहुत ही गाढ़ी बनेगी, यानी बहुत ही थिक बनेगी। अब बनाते हैं करी। तो हमने लिया है यहाँ मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल से जो टेस्ट आता है उसकी बात ही अलग होती है। तो आप रिफाइंड तेल से भी बना सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम अंडे फ्राई करेंगे। तो इसमें हमने अंडे डाल दिए हैं। अब अंडे को एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई करेंगे। जब अंडे अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएं तब हम इनको निकालेंगे। तो हम ऐसे ही धीरे धीरे चलाते चलाते अच्छे से अंडों को फ्राई कर लेंगे। आप इनको लाइट फ्राई भी कर सकते हैं, मतलब हल्का फ्राई कर सकते हैं, या फिर आप इसको थोड़ी देर तक अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भी फ्राई कर सकते हैं। जब अंडे अच्छे तरीके से हो जाएं तो अब इनको निकाल लेंगे और बचे हुए तेल में अब हम डालेंगे खड़े हुए मसाले। जो भी सारे खड़े मसाले हैं वो डालेंगे और थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा जीरा डालेंगे और अच्छे से इनको भून लेंगे।
अब ये अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज और अच्छी तरीके से चलाएंगे। कटा हुआ प्याज जब जैसे ही डालेंगे तो हमें ये चीज़ ध्यान रखना है कि हम ढाबा स्टाइल ग्रेवी बना रहे हैं, तो ढाबा स्टाइल ग्रेवी की एक खासियत होती है कि हमें प्याज को अच्छी तरीके से भूनना है। प्याज और टमाटर हमें अच्छी तरीके से भूनना है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने के स्टेज तक भुनेंगे। ये देखिए फ्रेंड, प्याज एकदम अच्छे से भुन चुका है। अब यहाँ पे हम दो रेड चिली यूज़ करेंगे, डालेंगे इस पर और एक दो मिनट चला लेंगे। उसके बाद अब हम यहाँ डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको हम अच्छे से एक से दो मिनट अच्छे से भून लेंगे, जैसे इसका कच्चापन चला जाए। और अब हम इसमें डालेंगे हल्दी। हल्दी डाल के एक मिनट चलाएंगे और अब हम उसके बाद डालेंगे टमाटर की प्यूरी। टमाटर की प्यूरी डालकर हम अच्छे से चलाएंगे और जैसे ही हम टमाटर डालें उसके बाद हमें नमक डालना बहुत ज़रूरी है। नमक डालने से होगा क्या, तब हम नमक ऐड कर देंगे। नमक डालने से होगा क्या कि हमारा टमाटर अच्छे से पक जाएगा और हमारी ग्रेवी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी ग्रेवी दिख रही है। हमारे टमाटर अच्छे से पक चुके हैं। अब इसको हम दो मिनट और पकाएंगे, दो मिनट के लिए ढक देते हैं। अब हम देखते हैं, देखिए ग्रेवी कितने अच्छे से पक चुकी है, तेल किनारे से कितने अच्छे से निकल रहा है। इसका मतलब हमारी ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें अपने सारे पिसे हुए सूखे मसाले ऐड करेंगे और अच्छे से इसको चलाएंगे, अच्छे से इसको भून लेंगे। इसमें हमने बेसन ऐड किया है, बेसन कच्चा था तो इसलिए हम इसको अच्छे तरीके से भूनेंगे। पहले दो मिनट अच्छे से भुनने के बाद अच्छे से भुनने भून लीजिए आप इसको। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। देखिए गाइस, इससे कितना अच्छा कलर आया है और ग्रेवी हमारी कितनी अच्छी तरीके से भुन गई है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और मसाले को दो तीन मिनट तक अच्छे से भूनेंगे, जिससे हमारी ग्रेवी अच्छे से पक जाए। और दो मिनट के बाद हम देखते हैं।
हमारी ग्रेवी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बिल्कुल देखिए ऊपर क्या कितने अच्छे तरीके से तेल दिख रहा है। ग्रेवी कितनी परफेक्ट और कितनी गाढ़ी और कितनी अच्छी दिख रही है। अब इसमें हम थोड़ा और पानी ऐड करेंगे। आप अपनी ग्रेवी के अकॉर्डिंग पानी ऐड कर सकते हैं। हमारे यहाँ जनरली लोग थोड़ी पतली ग्रेवी खाते हैं तो हमने उसके हिसाब से पानी ऐड कर लिया है। आपको जितनी ग्रेवी में पानी चाहिए आप उतना ऐड कर लीजिए। अब इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी से anda curry और भी स्वादिष्ट हो जाएगी, इसलिए कसूरी मेथी ज़रूर डालें। हम इसको हम दो तीन मिनट अच्छे से चला लेंगे। अच्छे से चलाने के बाद हम इसको इसमें अब हम अंडे डालेंगे। तो चलिए अब हम अंडे डालते हैं। इसमें से एक एक करके हम सारे अंडे डाल देंगे और अच्छे तरीके से चलाएंगे। और उसके बाद हम पाँच से छः मिनट के लिए इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। पाँच से छः मिनट हो चुके हैं दोस्तों। चलिए हम देखते हैं। देखिए दोस्तों कितनी अच्छी ग्रेवी बन गई है, बनके तैयार हो गई है। अब इसमें हम थोड़ा सा धनिया करेंगे। धनिया के पत्ते आप ऐड कर दिए और इसको अच्छे तरीके से मिला लीजिए। दोस्तों हमारी स्पाइसी मसालेदार अंडा मसाला करी बनकर रेडी हो चुकी है। आप इसको राइस या रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसी लगी।